हनी ट्रैप मामले में पिछले पंद्रह बीस दिनों से जैसे आप बता रहे हैं, बीजेपी के भी नेताओं के नाम आ रहे हैं और congress के भी IT cell के नाम आ रहे हैं। अब लेटेस्ट बात ये आई है कि मुख्यमंत्री जी ने भी एसटीएफ एटीएस के चीफ को, डीजीपी को, चीफ सेक्रेटरी को बुलाया और एटीएस इसमें होना ही नहीं चाहिए। कुल मिला के ये चल रहा है कि बीजेपी और congress दोनों ने इसको ये तय कर लिया कि मामला बंद होना चाहिए, इसमें किसी के नाम बाहर नहीं आने चाहिए।
नहीं, ये बात सही है कि लगभग पंद्रह बीस दिन से मामला जो है पूरे प्रदेश को मथ रहा है। राजनीतिक राजनीतिक लोगों के लिए भी और राजनीति को मथ रहा है और इसके अलावा यह प्रशासनिक हलकों में भी एक प्रकार से जिज्ञासा का और चर्चा का कारण बना हुआ है। और जहाँ तक मैं कह सकता हूँ कि इस समय Madhya Pradesh की राजनीति सिर्फ उस हनी ट्रैप के इर्द गिर्द ही घूम रही है और प्रशासन और शासन भी घूम रहा है। सारी की सारी व्यवस्थाएं हमारी प्रभावित हो रही हैं, जिसका निष्कर्ष कुछ भी नहीं है, जिससे कोई लाभ भी नहीं होना, कुछ नहीं होना है।
तो आपको नहीं लगता, आपको क्या लगता है कि इसकी जांच नहीं होनी चाहिए?
जांच होना चाहिए, मुकम्मल होना चाहिए और प्रामाणिक तरीके से निष्पक्ष जांच होना चाहिए। और जो लोग अवैध रूप से धन कमा रहे थे, चाहे वो अधिकारी हों, चाहे राजनीतिक लोग हों, चाहे मंत्री हों, चाहे जो भी हों, जो अवैध रूप से धन कमा रहे थे और उन्हें महिलाओं के लिए दे रहे थे, तो महिलाओं पर ही प्रकरण चले और उन लोगों पर ही प्रकरण चले कि ये धन कहाँ से आया उनके पास में, वेतन कितना था उनका, और ये सब करने की क्या, ये जो मान के चलता हूँ कि अवैध रूप से कमाई गई संपत्ति इसमें सब लगी हुई है।
सर, आपको नहीं लगता कि जो पिछले 12-24 घंटे का जो घटनाक्रम है, जिस तरह से मुख्यमंत्री ने डीजीपी, चीफ सेक्रेटरी और एटीएस के चीफ को, SIT के चीफ को बुलाया और कहा कि SIT के चीफ एटीएस को इसमें जान करना ही नहीं चाहिए था, तो आपको नहीं लगता कि ये किसी तरह से इस मामले को दबाने की कोशिश हो रही है?
नहीं, मुझे ये नहीं मालूम कि मुख्यमंत्री किस संदर्भ में डीजीपी को, चीफ सेक्रेटरी को या फिर डीजी SIT को या उनको बुलाया। मैं इसके बारे में कोई जानकारी नहीं रखता हूँ, लेकिन उन्होंने बुलाया हुआ यदि इस मामले के लिए कि इस मामले की ठीक ठीक जांच करो और इस गंदगी के लिए जल्दी जल्दी साफ करो, यदि मुख्यमंत्री का ये उद्देश्य है तो मैं उसको धन्यवाद देता हूँ, स्वागत करता हूँ। मैं लेकिन एक बात की चिंता मुझे ज़रूर है कि Madhya Pradesh हमारा एक शानदार प्रदेश है, अच्छा प्रदेश है। चालीस वर्षों से मैं विधायक हूँ, पंद्रह वर्षों तक लगातार Minister रहा, अभी भी लीडर अपोजिशन हूँ। तो मेरी आत्मा जो इस राज्य में बसती है, इस राज्य की जनता में भी और इसके लब में, प्रशासन में, शासन में, सब लोगों में, तो मेरी आत्मा के लिए कष्ट हो रहा है कि Madhya Pradesh इस कारण से बदनाम हो रहा है। Madhya Pradesh का नाम इस कारण से नीचे हो रहा है कि हमारे यहाँ ऐसे इस प्रकार की घटनाएं हो रही हैं। तो निश्चित रूप से एक प्रदेश का एक सबसे बहुत वरिष्ठ और एक प्रकार से मेरा लगाव जो है, वरिष्ठ विधायक तो हूँ ही, लेकिन लगाव जो राज्य के साथ में इतने दिनों में पैदा हुआ है, इससे मुझे तकलीफ होती है कि बाहरी राज्यों में यदि हम ट्रेन में बैठे होंगे, प्लेन में बैठे होंगे, कहीं जा रहे होंगे, कहीं रुक रहे होंगे, तो अरे आपके Madhya Pradesh में ये सब हो रहा है।
अच्छा सर, लेकिन बहुत सारे बीजेपी के बड़े नेताओं, पूर्व गवर्नर, पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व आपके सेक्रेटरी इंचार्ज, इनके फ़ोटो समेत छपे हैं अखबारों में, किसी ने कोई खंडन नहीं किया, कोई डेफेमेशन का केस फाइल नहीं किया, तो इससे तो यही साबित हो रहा है कि लोग इन्वॉल्व हैं इसमें।
देखिए, यदि आपने जो बताया यदि सही है तो मैं खुद कहना चाहता हूँ कि हमें अपनी इंद्रियों को वश में रखना चाहिए और इस प्रकार का जो जो हमारे अंदर आत्मबल की जो कमी होती है, यही इन मानवीय कमजोरियों का सबसे बड़ा कारण होती है, यही सबसे बड़ा इस प्रकार की घटनाएँ घटित होती हैं, यही सबसे बड़ा कारण होती है। राजनीतिक लोगों के लिए, प्रशासनिक हलके में रहने वाले लोगों के लिए जो सार्वजनिक जीवन में काम करते हैं, अपने आत्मबल को मजबूत बना के रखना चाहिए तो इस प्रकार की घटनाएं रोकी जा सकती है। लेकिन जैसा आपने कहा कि इस प्रकार की क्या घटनाओं की जांच नहीं, जांच होना चाहिए, कार्रवाई होना चाहिए, ऐसे लोगों को दंडित भी करना चाहिए। कहाँ से इतनी बड़ी बड़ी राशियाँ इन राजनीतिक या प्रशासनिक हलकों में काम करने वाले लोगों के पास में आई, मैं मान के चलता हूँ कि इसकी भी विस्तृत जांच हो, लेकिन अब जल्दी से जल्दी इस गंदगी को साफ करना
अच्छा सर, एक आखिरी सवाल, आपके खिलाफ एमसीसी का वायलेशन का केस दर्ज किया है कल आपने जो Jhabua में बयान दिया कि पाकिस्तानी कैंडिडेट है कांग्रेसी कैंडिडेट।
चाहिए। <coughs> देखिए, तोड़ मरोड़ के बात की गई। पाकिस्तान आतंकवाद को प्रश्रय देने वाला दुनिया का सबसे प्रमुख देश है और प्रश्रय देने वाला देश तो है ही, इसमें आतंक के जो अंकुर फूटते हैं और पूरी दुनिया में फैलते हैं, ये भी उसका सबसे बड़ा देश है। भारत की congress पार्टी के नेता समय समय पर ऐसे बयान देते हैं जिनका उल्लेख इमरान खान साहब जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्र संघ के मंच पे, अन्य वैश्विक मंच पर उस भारत के congress पार्टी के नेताओं के भाषणों का उल्लेख करते हैं और वो हमारे देश के खिलाफ जाता है पूरा का पूरा। और इसलिए मुझे इस बात को कहना पड़ा कि एक ऐसी पार्टी जिसके नेता ऐसी बयानबाजी करते हैं कि जो पड़ोसी शत्रु देश के काम आती है, ऐसे देश के उम्मीदवार के बारे में हमें सोचना होगा, ये मैंने कहा।